नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ दिनेश कुमार चारण। आप सबका इस YouTube चैनल हिंदी साहित्य का अध्ययन में एक बार फिर से स्वागत करता हूँ। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर मेरे द्वारा बनाए गए वीडियो आपको पसंद आते हैं तो उसे लाइक करें और लोगों के साथ भी उसे शेयर करें। आगे बढ़ते हैं और कल मैंने एक प्रश्न पूछा था, उसके उत्तर काफ़ी लोगों ने सही बताए हैं और मैं अंत में उसका फाइनल उत्तर बता देता हूँ। मतलब दो कृतियों के मैंने नाम बताए थे, एक कविता के नए प्रतिमान जो डॉक्टर नामवर सिंह की रचना है और दूसरा बताई थी नई कविता के प्रतिमान जो लक्ष्मीकांत वर्मा की एक आलोचनात्मक रचना है। और आज की प्रश्नोत्तरी शुरू करने से पहले आपको एक प्रश्न पूछना चाहता हूँ। दो रचनाएँ बता रहा हूँ जो आलोचनात्मक कृतियाँ हैं। एक है देव और बिहारी, दूसरी है बिहारी और देव। ये दोनों रचनाएँ अलग अलग लेखकों की है। उन दो लेखकों के नाम आपको मुझे कमेंट बॉक्स में बताने हैं। रचनाओं के नाम दोबारा सुन लो, देव और बिहारी और दूसरी है बिहारी और देव। चलिए आज की प्रश्नोत्तरी शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, चोगाने हस्ती नामक उर्दू उपन्यास का हिंदी में किस नाम से प्रकाशन हुआ है? तो इसका सही उत्तर है रंगभूमि। यह एक मुंशी प्रेमचंद जी का महत्वपूर्ण उपन्यास है। मुंशी प्रेमचंद जी पहले उर्दू भाषा में नवाब राय के नाम से लिखा करते थे, लेकिन बाद में जब वो हिंदी भाषा में लिखने लगते हैं तो चोगाने हस्ती जो पहले उर्दू भाषा में लिखा जा चुका था उसी का हिंदी अनुवाद रंगभूमि के नाम से वो करते हैं और इसका प्रकाशन होता है 1922 में। ठीक है, और कर्मभूमि ये किसानों की समस्या पर आधारित है और ये 1933 में प्रकाशित होता है। सेवा सदन 1918 में प्रकाशित होता है और इसका प्रकाशन भी पहले उर्दू भाषा में हुआ था बाजार हुस्न के नाम से। और कायाकल्प है वो प्रेमचंद जी का पहला ऐसा उपन्यास है जो मूलतः हिंदी भाषा में लिखा गया है। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, प्रजा हितैषी नामक पत्रिका कहाँ से प्रकाशित होती थी? तो प्रजा हितैषी राजा लक्ष्मण सिंह द्वारा संपादित पत्रिका है जो आगरा से संपादित होती थी। और राजा लक्ष्मण सिंह आधुनिक युग में हिंदी के प्रचार प्रसार में महत्वपूर्ण योगदान देने वाले लेखकों में एक थे। अगला प्रश्न है, शांत रस का स्थायी भाव क्या होता है? शांत रस रस है वो हिंदी काव्य शास्त्र में जब हम रस का अध्ययन करते हैं तो पाते हैं कि रसों की संख्या हम नौ मानते हैं। उनमें से शांत रस एक होता है जिसका स्थायी भाव क्या होता है? निर्वेद होता है। तो शांत रस का ज्यादातर प्रयोग भक्तिकालीन कवियों ने किया है।
अगला प्रश्न है, निम्न में से क्या सात्विक अनुभाव का प्रकार नहीं है? सात्विक अनुभाव अनुभाव आश्रय की चेष्टाएँ अनुभाव कहलाती है। आश्रय क्या होता है? जिसके हृदय में कोई भाव उत्पन्न होते वो आश्रय होता है। आश्रय की चेष्टाएँ मतलब जो भाव किसी के हृदय में उत्पन्न हो गए वो दिखेंगे कैसे, वो उसकी चेष्टाएँ कहलाती है, वो अनुभाव कहलाते हैं। और अनुभाव है वो चार प्रकार के माने गए हैं। ठीक है, तो सबसे पहले इसको देखते हैं। सात्विक अनुभाव का प्रकार विषाद है, वो सात्विक अनुभाव का प्रकार नहीं होता है। विषाद एक संचारी भाव का प्रकार होता है। संचारी भाव तैंतीस माने गए हैं। और सात्विक अनुभाव क्या होता है? दरअसल अनुभाव के चार भेद माने गए हैं, सात्विक, कायिक, वाचिक और आहारी। सात्विक अनुभाव वे अनुभाव होते हैं जिस पर जो स्वतः अनुभूत होते हैं, जिस पर मनुष्य का किसी प्रकार का नियंत्रण नहीं होता है। उनमें से ये सात्विक अनुभाव आठ प्रकार के होते हैं, जिनमें से तीन है ये, और ये विषाद है वो संचारी भाव का प्रकार है। अगला प्रश्न है, आचार्य मम्मट ने रीति के लिए किस शब्द का प्रयोग किया है? तो रीति के लिए वृत्ति शब्द का प्रयोग किया है और उन्होंने वृत्ति के तीन रूप माने हैं, उपनागरिका वृत्ति, कोमला वृत्ति और पुरुषा वृत्ति। और मार्ग शब्द का प्रयोग कुंतक ने किया है और संगठना शब्द का प्रयोग आनंदवर्धन ने किया है। आगे बढ़ते हैं, छठा प्रश्न है, रस ध्वनि को काव्य की आत्मा किसने माना है? रस ध्वनि को काव्य की आत्मा किसने माना है? तो इसका सही उत्तर है आनंदवर्धन। आनंदवर्धन एक ध्वनिवादी आचार्य है। उन्होंने ध्वनि के तीन भेद माने हैं, अलंकार ध्वनि, वस्तु ध्वनि और रस ध्वनि। और इसी रस ध्वनि को वो काव्य की आत्मा मानते हैं। भरत मुनि है वो रस सूत्र के आविष्कारक है, यानी कि रस सूत्र का प्रतिपादन भरत मुनि ने किया था। और भट्टनायक है वो भरत मुनि के रस सूत्र के तीसरे व्याख्याकार है और उन्होंने साधारणीकरण सिद्धांत का प्रतिपादन किया था और भुक्तिवाद सिद्धांत को प्रतिष्ठापित किया था। और अभिनव गुप्त है वो रस सूत्र के चौथे व्याख्याकार है जिन्होंने अभिव्यक्तिवाद सिद्धांत का प्रतिपादन किया है। ठीक है, अगला प्रश्न है, कछुआ धर्म नामक रचना किस प्रकार की विधा है? कछुआ धर्म एक निबंध है जो चंद्रधर शर्मा गुलेरी द्वारा लिखा गया था। चंद्रधर शर्मा गुलेरी आधुनिक युग के एक महत्वपूर्ण लेखक है जिन्होंने मात्र दो तीन कहानियों से इतनी प्रसिद्धि प्राप्त की। इनकी तीन कहानियों में उसने कहा था सुखमय जीवन और बुद्धू का कांटा। उसने कहा था उनकी एक महत्वपूर्ण रचना है जो 1915 में प्रकाशित होती है, जो फ्लैशबैक पद्धति पर लिखी गई एक महत्वपूर्ण रचना है।
आठवां प्रश्न है, निम्न में से कौन सी कृति डॉक्टर नगेंद्र की है? डॉक्टर नगेंद्र आधुनिक युग के युग के एक आलोचक है, जिसकी रचना है आस्था के चरण। यह एक निबंध है। और रसज्ञ रंजन ये महावीर प्रसाद द्विवेदी जी का निबंध है, आलोचनात्मक निबंध है। रस मीमांसा एक सैद्धांतिक आलोचना है जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल की आलोचना है। रस आखेटक एक निबंध है जो कुबेरनाथ राय का निबंध है। अगला प्रश्न है, काव्यादर्श नामक ग्रंथ के रचनाकार कौन है? काव्यादर्श एक काव्यशास्त्रीय ग्रंथ है जिसके रचनाकार दंडी है। वामन ने आचार्य आचार्य वामन ने काव्यालंकार सूत्रवृत्ति नामक ग्रंथ की रचना की, भामह ने काव्यालंकार नामक रचना की और रुद्रट भी काव्यालंकार के नाम से। अगला और अंतिम प्रश्न है, कामायनी में श्रद्धा किसका प्रतीक है? कामायनी में श्रद्धा किसका प्रतीक है? जैसा कि आपको पता होगा, कामायनी में तीन प्रमुख पात्र होते हैं, मनु, श्रद्धा और ईड़ा। मनु है वो मन का प्रतीक होता है और श्रद्धा है वो हृदय का प्रतीक है और ईड़ा है वो बुद्धि का प्रतीक। तो इसका उत्तर क्या होगा? श्रद्धा है वो हृदय का प्रतीक है। तो आज के लिए इतना ही। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।